Welcome to online Guruji classes. आज हम Approximation का पार्ट टू देखेंगे। इससे पहले लेक्चर पे जो कि Approximation वन का था, उस पे मैंने आप लोगों को बेसिकली दो चीज सिखाया था। पहला तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी डिवीजन बहुत लंबा हो जाए तब डिवीजन को शॉर्ट करने के लिए आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर में खाली थ्री डिजिट तक रखना है, बाकी सारे डिजिट को एलिमिनेट कर देना है। तो जितने डिनोमिनेटर से आप लोग एलिमिनेट करोगे, same digit, same number of digit आप लोग न्यूमरेटर से भी एलिमिनेट करोगे। इसके ऊपर फिर मैंने दो एग्जाम्पल भी दिए थे आप लोगों को सेम अप्रोच को समझाने के लिए। ओके, उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि क्यूब रूट निकालने को आ जाता है कभी-कभी बीच में, तो हम लोगों ने देखा था कि, अ, जो आप लोगों के परफेक्ट क्यूब्स नहीं होते हैं, ठीक है, उन नंबर्स का क्यूब रूट हम लोग कैसे निकालेंगे। क्लियर? परफेक्ट क्यूब का तो सिंपल है, उसके रिगार्डिंग पे लेक्चर भी है, वो लेक्चर देख लेना जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है। बाकी अगर परफेक्ट क्यूब ना हो तो परेशानी है, तो उससे कैसे हम लोग अप्रॉक्सीमेट करेंगे उसके रिगार्डिंग भी मैंने एक लेक्चर पे डिस्कस किया था पार्ट वन पे। क्लियर? ओके, इस लेक्चर पे हम लोग Approximation से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आप लोगों के प्रीवियसली एग्जाम्स पे पूछे गए हैं। ओके, एंड जिन लोगों ने अभी तक मेरे फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी को ज्वाइन नहीं किया है, आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग मेरे फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी को ज्वाइन कर लीजिए, या तो मेरे यूट्यूब के चैनल ऑनलाइन गुरुजी को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेटर यही होगा कि आप लोग मेरे साथ फेसबुक के ग्रुप ऑनलाइन गुरुजी के थ्रू कनेक्टेड रहे। क्लियर? ठीक है, चलो अब स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। ठीक है, Approximation कुछ है नहीं, बस अप्रॉक्सीमेट ही करते जाना है। ठीक है, okay, question number one, see, rounding off तो पढ़ा ही होगा बचपन पे, है ना, बस वही है Approximation का मतलब, वही राउंडिंग ऑफ ही देखना जाता है। ठीक है, जैसे ये है question thirty nine point eight nine seven percentage of four thirty one, four three three one sorry, plus fifty eight point double seven nine percentage of five thousand three. Clear? ठीक है, अब देखो thirty thirty nine point eight nine seven, thirty nine point eight nine को अप्रोक्सीमेटली अगर मैं बोलूं कि आप लोग इसे राउंड ऑफ करो तो ये किसके क्लोज होगा, thirty nine point eight nine, forty के क्लोज होगा, तो ऑब्वियस ही बात है आप लोग इसे लिखोगे फोर्टी। परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब क्या होता है, वन अपॉन हंड्रेड। ऑफ का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन। अच्छा, अब देखो फोर थ्री थ्री वन, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर देखूं, इस स्टेप तक देखूं तो चलो अभी मैं ऐसे ही लिख देता हूं four three three one, clear, plus fifty eight point seven seven, approximate इसे राउंड ऑफ करोगे तो क्या लिखोगे इसे, फिफ्टी नाइन ऑफ परसेंटेज का मतलब वन बाय हंड्रेड, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई एंड फाइव थाउजेंड थ्री। क्लियर? अब इसे सॉल्व करना है। क्लियर? अच्छा, बोर्ड मास के रूल्स तो सभी को आप लोगों को पता होंगे। सबसे पहले bracket, of, division, multiplication, add and subtraction. Clear? BODMAS simplification में पढ़ेंगे बेसिकली बोर्ड मास और उससे रिलेटेड थोड़े क्वेश्चंस कैसे उन्हें अप्रोच करना है। क्लियर? यहां पर देखो सिंपली मैं इस जीरो से इस जीरो को काट सकता हूं। क्लियर? अब मेरे पास एक जीरो नीचे रह गया। अब आप लोग सोचो तो अगर ये फोर थ्री थ्री वन है, अगर मैं फोर थ्री थ्री वन की जगह फोर थ्री थ्री जीरो बना दूं इसे, तो कुछ ज्यादा फर्क पड़ेगा? कुछ नहीं फर्क पड़ेगा। क्लियर? फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी वन की जगह अगर मैं फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी लिख दूं तो क्या फर्क है? कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में तो पहले ही बोला गया है कि आप लोग अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, तो मैंने तो एक हल्का सा Approximation लिया यहाँ पे। क्लियर? तो अब आप इस जीरो से भी इस जीरो को इजीली एलिमिनेट कर सकते हो। क्लियर? यहां आ जाओ, देखो फिफ्टी नाइन को जरूरत थी, अगर आप इसे देखोगे यहां पर दो जीरो है, मुझे जैसे भी ये दो जीरो को काटना है। क्लियर? अगर आप यहां पर देखो फाइव जीरो जीरो थ्री, पांच हजार तीन लिखा हुआ है, मैं इसे अप्रोक्सीमेट कर लेता हूं, मैं इसे अप्रोक्सीमेट करके बोल देता हूं ये पांच हजार के बराबर है। क्यों मैंने बोला? क्यों? क्योंकि मुझे पता है पांच हजार लिखते ही नीचे के दो जीरो से ये दो जीरो कटने वाले हैं। ठीक है, डिवीजन को जो डिवीजन पे आएगा नंबर उसे इस, इस तरह से हैंडल करना है कि वो हमेशा कैंसिल आउट ही करे अपने न्यूमरेटर को। क्लियर?
तो ये जीरो ये जीरो कैंसिल आउट, तो ये जीरो ये जीरो कैंसिल आउट। अब आपका क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल पे रिड्यूस हो गया, ठीक है। Four three three into four, four three जा ट्वेल्व, वन कैरी, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री, फोर फोर जा सिक्सटीन और एक seventeen, one seven three two plus fifty nine, nine five जा फोर्टी फाइव, फोर, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फोर ट्वेंटी नाइन। क्लियर। अब इसे ऐड कर दो, टू और जीरो टू, थ्री और फाइव एट, सेवन और नाइन सिक्सटीन, टू और वन थ्री और carry one, four six eight two, four six eight two. और अब देखो ऑप्शन, ये किस ऑप्शन के क्लोज है, option number C, four seven zero zero के सबसे क्लोज है ना। देखो इस पे अठारह और डाल दोगे तो ये यही बन जाएगा। क्लियर। तो option C will be my answer. Clear, ठीक है ना। ओके, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। सी question is four three nine three one point zero three को मैं एलिमिनेट कर सकता हूँ, ठीक है। Point zero three is negligible, divided by two one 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 multiply by four hundred one. Point zero four को भी एलिमिनेट कर दो, ठीक है ना, बहुत ही छोटा है वो। क्लियर। अच्छा, अब देखो सेम क्वेश्चन आ गया जिस क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस भी कर रहे थे अभी, ठीक है। मैंने बोला, मैंने क्या बोला था, मैंने बोला न्यूमरेटर में तीन तक जब तक रहते हैं वो सही चलता है, ठीक है, चार की जरूरत नहीं है। तो मैं इसे एलिमिनेट करूंगा, अगर मैं यहां से एक एलिमिनेट कर रहा हूं तो मैं एक यहां से भी एलिमिनेट कर दूंगा। क्लियर। तो अब मेरा हो गया, ऊपर रह गया फोर थ्री नाइन थ्री और नीचे रह गया टू वन वन। क्लियर। अब इसे आपस में डिवाइड कर देते हैं, four three nine three divide by two one one, two जा कितना हो जाएगा फोर ट्वेंटी टू, ठीक है। ये कितना हो गया सात, ये कितना हो गया एक। क्लियर, ठीक है। ये थ्री आ गया, उससे कुछ अब कटेगा नहीं तो एक जीरो लगाया, क्लियर, जीरो लगाया और यहां पर एक जीरो आ गया। क्लियर। अब लगभग लगभग एट से जाएगा ना, है ना, एट में सिक्सटीन आ जाएगा तो अप्रोक्सीमेट इसे मैं बोल सकता हूँ ट्वेंटी पॉइंट एट, लगभग कुछ आ जाएगा वन सिक्स एट एट, काफी क्लोज आ गए हम, ठीक है। बस इसे यहीं पे इतने पे ही रोक देता हूं मैं, क्लियर, ठीक है। तो ये कितना आ गया, इस ये वाला हिस्सा आ गया आपके पास twenty point eight into four zero one, clear, clear. बस अब इसे आपस में मल्टीप्लाई कर दो, चाहे तो इस वन को मैं यहाँ पे जीरो भी बना सकता हूँ, क्लियर। अब इसे मल्टीप्लाई करो twenty point eight into four, eight four जा थर्टी टू, थ्री फोर टू जा एट, और ये दो जीरो, और इसका जो पॉइंट था वो पॉइंट यहाँ पर आ गया, क्लियर। तो मेरे पास आ गया eight three two zero, eight three two zero. कौन से ऑप्शन के क्लोज है सबसे? ऑप्शन नंबर ई, क्लियर, ठीक है ना। देखो फोर हंड्रेड वन से इसे मैं मल्टीप्लाई करता तो यहाँ पर कैलकुलेशन करना पड़ता, अगर मैं फोर हंड्रेड से कर देता हूँ तो वो सिंपल हो जाता है, ठीक है ना। वन से कोई ज्यादा फर्क तो पड़ेगा नहीं, ठीक है। एक ज्यादा होने से क्या ट्वेंटी पॉइंट एट, बीस का ही अंतर आने वाला था, एट थ्री फोर जीरो हो जाता फोर से मल्टीप्लाई करते, बट वो कैलकुलेशन वाला हिस्सा काफी लंबा हो जाता, ठीक है। इसलिए मैंने क्या करा, मैंने इस वाले को हिस्से को सॉल्व कर दिया, ये मेरा ट्वेंटी पॉइंट एट आ गया। उसके बाद मैंने फोर हंड्रेड वन को क्या करा, फोर हंड्रेड वन को फोर जीरो जीरो लिख दिया, फोर हंड्रेड लिख दिया, क्लियर, ठीक है। अप्रोक्सीमेट करने के लिए आप लोग यहाँ पर ऐसे कर सकते थे, इस वन को भी अगर मैं जीरो बना दूं, इस वन को जीरो बना दूं तो ये जीरो और ये जीरो भी कैंसिल आउट हो गए। यहाँ से भी आप लोग ऐसे भी कर सकते थे, पहले ही स्टेप में इसे उड़ा देते, ठीक है। मैंने इसे सेपरेटली सॉल्व करा, फिर इसके बाद इस वाले वन को हटाया। चाहे तो आप लोग ये वन, ये वन तो हटा ही था, आप इस वन को जीरो बना के, इस वन को जीरो बना के ये जीरो और ये जीरो भी कैंसिल आउट करके कर सकते थे इजीली, क्लियर। अच्छा, Approximation में आप लोगों का जो डिजिट सम के कंसेप्ट्स होते हैं, जो हम सिंप्लीफिकेशन में मल्टीप्लिकेशन के लिए यूज कर लेते हैं, वो कंसेप्ट यहाँ पर नहीं लगते हैं, क्लियर। डिजिट सम का कंसेप्ट नहीं लगाना, क्यों? क्योंकि जो आंसर दिया है वो तो अप्रोक्सीमेट करके दिया हुआ है, ठीक है ना। एग्जैक्ट आंसर जहां पर है वहां पर डिजिट सम का कंसेप्ट लग जाएगा, मतलब सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस पे डिजिट सम के कंसेप्ट लग सकते हैं, ठीक है। उस पर भी मैं प्रेफर करता हूं कि डिजिट सम मत ही लगाया करो, क्यों? दो ऑप्शन आ गए तो फालतू के झमेले हैं, ठीक है।
ओके, क्लियर हो गया ये कंसेप्ट। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। सी क्वेश्चन नंबर थ्री बोलता है square root of two one six double zero into cube root of one three eight two zero bracket. तो सबसे पहले आप लोग ब्रैकेट को सॉल्व करोगे, क्लियर। उसके बाद इसे डिवाइड करोगे। 55.96 लिखा है तो मैं इसे क्या लिख देता हूँ, 56 लिख देता हूँ। क्लियर। 55.96 का मतलब तो 56 ही हुआ ना, काफी क्लोज हो गया वो तो, एकदम ही सेम ही हो गया। क्लियर। अब जरा देखो 216 का स्क्वायर रूट निकालने की कोशिश करते हैं। दो जीरो तो जीरो लगा देंगे तो वो आ जाएगा। क्लियर। सी आ, ये बताओ इसके आसपास अगर मैं बोलूं 14 का स्क्वायर मतलब 140 का स्क्वायर ना, ठीक है। ये जीरो को हटा ही देते हैं अभी, ठीक है, जीरो से कोई मतलब नहीं रहेगा, ठीक है। 216 का ढूँढने की कोशिश करते हैं कहाँ तक जाता है। 14 का स्क्वायर क्या होगा, 196। क्लियर। 15 मतलब 150 एक तरीके से समझ लो। 15 का स्क्वायर कितना होगा, 225। क्लियर। इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच का नंबर कौन सा हुआ, 196 और 225 के बीच का नंबर अगर मैं बोलूं आप लोगों को निकालो तो कितना होगा इनका बीच का नंबर, ठीक है। देखो दोनों में डिफरेंस कितना है, 30 का डिफरेंस है, लगभग लगभग ही कैलकुलेट करना है। तो दोनों के बीच का नंबर क्या हो जाएगा, लगभग 210 इन दोनों के बीच का नंबर होगा। 210 का मतलब 145, समझ रहे हो ना। एक्चुअल में ये 140 है, मैं वैसे समझा रहा हूँ 216 के रेफरेंस पे समझा रहा हूँ, ठीक है। ये 140 है, ये 150 है, ठीक है। 40 का स्क्वायर होगा 19600, 140 का स्क्वायर होगा, 150 का स्क्वायर होगा कितना, 22500, ठीक है। इन दोनों के बीच का नंबर आएगा ये, और ये कितना हुआ, लगभग लगभग 145 में ये बीच का नंबर ये बनेगा। क्लियर। तो ये नंबर जो 216 है ये 145 से भी थोड़ा सा ज्यादा है। क्लियर। तो लगभग लगभग आ, मैं बोलूँगा ये नंबर कितने के बराबर है, छह ज्यादा है ना अभी भी, ठीक है, दोनों ये डिफरेंस पंद्रह है, ये डिफरेंस पंद्रह है, तो लगभग लगभग ये सात के आसपास है, तो मैं इसे बोलूँगा वन हंड्रेड फोर्टी सेवन का स्क्वायर रूट है ये लगभग लगभग। क्लियर, समझ गए ना इसे निकालना, बहुत ही सिंपल तरीका है। क्लियर, इससे एक छोटा लिख लो, इससे एक बड़ा लिख लो। क्लियर, एक छोटा लिखा, एक बड़ा लिखा और दोनों के बीच का निकाल लो। क्लियर, उसके बाद देखो कि ये नंबर कहाँ जा रहा है, बीच पे जा रहा है, इस तरफ जा रहा है कि इस तरफ मूवमेंट जा रहा है। फिर उसे देखो सेंटर से कितना डेविएट कर रहा है वो, ये ये, ये था लगभग लगभग आपका इक्कीस हजार और ये था बाईस हजार पांच सौ और वो कितना है इक्कीस हजार छह सौ। ठीक है, तो वो नंबर लाइन पे आप लोग डिफ्रेंशिएट कर लोगे इजीली आराम से कि कितना होगा वो। क्लियर, ठीक है, ओके। अब क्यूब रूट को मतलब इसका मतलब ये, ये नंबर तो कितना हो गया, ये हो गया मेरे पास one hundred forty seven. Clear, cube root वाले को देखते हो, देखो सुबह ही डिस्कस किया था मैंने one three eight to zero, तीन, तीन की पेयरिंग की, अब थर्टीन आया, थर्टीन मतलब टू का क्यूब और थ्री का क्यूब, मतलब ये एट और ट्वेंटी सेवन के बीच पे है। ठीक है, इसका मतलब जो क्यूब रूट होगा वो स्टार्ट किससे होगा, टू से होगा। इन दोनों थर्टीन और एट का डिफरेंस फाइव, इन दोनों का डिफरेंस नाइनटीन डिवाइड बाई टेन, one point nine. तो अब आप लोग फाइव को डिवाइड कर दो कितने से, वन पॉइंट नाइन से, लगभग टू थ्री के अप्रोक्सीमेट आ जाएगा, फिफ्टी सेवन आएगा ना, थ्री के अप्रोक्सीमेट आएगा। तो मतलब इसका क्यूब रूट का Approximation मुझे लेना हो तो मैं क्या बोलूंगा, ये किसके बराबर है, ट्वेंटी थ्री के बराबर है। क्लियर, तो इसकी जगह मैं डाल दूंगा क्या, ट्वेंटी थ्री। क्लियर, बस अब इसे सॉल्व कर लो। अब क्वेश्चन किस पे रिड्यूस हो गया, one hundred forty seven into twenty three divided by fifty six. Clear, ठीक है, अब इसे मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो और Approximation करना है तो और अप्रोक्सीमेट कर लो। ठीक है, वैसे अब इतने में आने के बाद मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो, बट वैसे इसके ऑप्शन काफ़ी दूर दूर है तो आप इसे और सिंप्लीफाई भी कर सकते हो। अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करके सॉल्व करूँ तो आप लोगों का आंसर यहाँ पर आता है लगभग लगभग सिक्सटी वन के आसपास, अप्रोक्सीमेट इसे कर दिया मैंने। ठीक है, ये आता है लगभग लगभग सिक्सटी वन के आसपास। क्लियर, तो आपका आंसर क्या होगा, answer will be option A sixty three.
क्लियर? इस टाइप के जो वो क्वेश्चंस पूछेगा ना, तो इस पे ऑप्शन पे थोड़ा सा मतलब आप लोगों को स्पेस ज्यादा ही देगा वो। क्लियर? क्योंकि क्यूब रूट निकालना, फिर अप्रोक्सीमेट करना, फिर मल्टीप्लिकेशन करना बड़े बड़े, वो फिर मीन्स क्वेश्चन बड़ा ही होता जाएगा ना। क्लियर? इसलिए वो भी क्या करेगा, क्वेश्चन को छोटा ही करके देगा आपको, मतलब जो ऑप्शन है उन्हें काफी वाइड करके देगा। क्लियर? समझ गए क्वेश्चन? ठीक है, क्वेश्चन एकदम बेसिक से ही क्वेश्चन आते हैं इसके। ठीक है, एज सच कुछ होगा मिलेगा नहीं क्वेश्चन पे। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। सी, 134% का मतलब वन बाय हंड्रेड, ऑफ का मतलब multiply three eight nine four plus three eight point nine four, off का मतलब मल्टीप्लाई वन थर्टी फोर। क्लियर? ठीक है, अगर मैं यहाँ से दो जीरो हटाऊं तो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा और उसे मैं एलिमिनेट कर सकता हूँ। क्लियर? अब मैं इसे क्या लिख सकता हूँ? अब देखो thirty eight point nine four, thirty eight point nine four तो काफी क्लोज है किसके, थर्टी नाइन के क्लोज है, तो मैं इसे हटा के थर्टी नाइन लिख सकता हूँ। क्लियर? सिमिलरली थर्टी एट पॉइंट नाइन फोर को यहां से भी हटा के मैं क्या लिख सकता हूँ, थर्टी नाइन लिख सकता हूँ। तो क्वेश्चन किस पे रिड्यूस हो गया? क्वेश्चन रिड्यूस हो गया one hundred thirty four into thirty nine plus thirty nine into one thirty four. Clear? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब दो बार इसे ऐड किया गया है, तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ इंटू टू। क्लियर? और thirty nine into one thirty four into two करोगे, थर्टी नाइन इंटू टू करोगे तो नाइन टू जा एटीन, वन कैरी थ्री टू जा सिक्स सेवन, तो ये हो जाएगा आपके पास one hundred thirty four into seventy eight. Clear? Solve करो, एट फोर जा थर्टी टू, एट थ्री जा twenty four twenty seven, eight one जा एट और टू टेन, सेवन फोर जा twenty eight, two carry, seven three जा ट्वेंटी वन और two carry twenty three, seven one जा सेवन और टू कैरी नाइन। ठीक है, three sorry two five three one zero, एक एक कैरी आया था ना, वन जीरो फोर आ जाएगा, one zero four five two. Clear? ठीक है, कुछ भी नहीं था क्वेश्चन में, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, वन जीरो फोर फाइव टू।
तो अप्रोक्सीमेट करके भी हमारा एकदम एक्यूरेट आंसर ही आ गया। क्लियर? ओके, नेक्स्ट देखते हैं। See, find the square root of this number. ठीक है, एक बहुत ही बड़ा सा नंबर दे दिया और आप लोगों को बोला कि इसका स्क्वायर रूट निकालो। क्लियर? अच्छा, अगर आप लोग यहां पर देखो नीचे उसने क्या दिया है, one two three four five six seven eight times one, one two three four five six seven eight nine times one, one पता नहीं कितने टाइम्स वन और टेन टाइम्स वन। ठीक है, उसने वन ही वन दिया है नीचे। क्लियर? मतलब यहां से कुछ लॉजिक तो होगा तभी ऐसा दे रहा है वो। क्लियर? अच्छा, आप अगर 11 इंटू 11 करते हो तो आंसर क्या आता है आप लोगों का? 121, आप सबको पता है। क्लियर? आप लोग 1 1 1 इंटू 1 1 1 करते हो तो आंसर क्या आता है? आंसर आता है आप लोगों का 1 2 3 2 1, ये आंसर आता है। क्लियर? चाहे तो करके देख लो। अगर चार बार वन हो, one two three four into one two three four हो तो क्या आता है? तब आंसर आता है one two three four three two one. बस इतने में आप लोगों को लॉजिक समझ में आ जाना चाहिए। मींस वन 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 चार बार से चार बार वन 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 मल्टीप्लाई होता है, इसका मतलब वन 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 का स्क्वायर ही समझ लो। ठीक है, तो इसका स्क्वायर क्या होता है एक्चुअल में, जितने वन है उतने टाइम्स तक ये जाता है। मतलब वन से स्टार्ट होगा, कितना वन है, एक दो तीन चार वन है ना, तो वन टू थ्री फोर तक जाएगा, फिर रिवर्स हो जाएगा फोर पे पहुंचने के बाद थ्री टू वन। क्लियर? अगर ऐसे छह होते one two three four five six, अगर मैं इसका स्क्वायर पूछता आपसे तो इसका स्क्वायर क्या होता है, छह वन है तो छह तक जाएगा, one two three four five six, six पे जाने के बाद रिवर्स, क्योंकि छह वन थे, छह तक पहुंचा, फिर reverse five four three two one, ये इसका आंसर होता है। ठीक है, क्लियर? ये इलेवन के स्क्वायर के ट्रिक्स होते हैं और ये क्वेश्चंस एग्जाम से पूछे भी जाते हैं। क्लियर? क्योंकि अगर स्क्वायर करने लग जाओगे तो पता नहीं कितने टाइम निकल जाएगा। क्लियर? तो अगर मैं इस क्वेश्चन को देखूं तो ये कहां तक गया है, one two three four five six seven eight nine तक गया है और उसके बाद रिवर्स हुआ है eight seven six five four three two one करके।
क्लियर? इसका मतलब क्योंकि ये नाइन तक गया है तो टोटल कितने नाइन होंगे, तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं square root of one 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 पाँच छः सात आठ नौ, ये लिख सकता हूँ। क्लियर? अब ये स्क्वायर रूट से बाहर आएगा तो क्या बन जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सिंपल। तो ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? ठीक है, शायद हम लोगों ने नंबर नंबर सिस्टम के लेक्चर पे ये बात डिस्कस भी किया होगा वहां मैंने, अगर वहां पे क्वेश्चन आया होगा तो। ठीक है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है, इससे रिलेटेड पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, और जिन्हें नहीं पता है कॉन्सेप्ट उन्हें करना थोड़ा क्वेश्चन को मुश्किल ही है, क्योंकि इतना बड़ा कैलकुलेशन कर नहीं सकता कोई। ठीक है, टाइम बचा के करने को तो कर देंगे बट बहुत टाइम लग जाएगा उस पर। क्लियर? ठीक है, ओके, होपफुली आपको जो पांचों क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किए, ये पांचों क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। और बेसिकली Approximation में राउंडिंग ऑफ का जो कंसेप्ट है वो कंसेप्ट आप लोग समझ गए होंगे कि नियर डिजिट पे पहुंचना है, इस हिसाब से पहुंचना है कि जो नीचे जो डिवीजन पे दिया हो वो कैंसिल आउट होते रहे। क्लियर? बाकी दो बड़े डिवीजन आते हैं तो न्यूमरेटर को तीन तक रख सकते हो। क्लियर? बाकी क्यूब रूट कैसे निकालना है अप्रोक्सीमेट करके वो मैंने बता दिया, स्क्वायर रूट पे भी बता दिया मैंने, बड़े वाले स्क्वायर पे जाओ, छोटे वाले स्क्वायर, मतलब जो भी नंबर दिया है उससे उसके रेंज देखो, उसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक है, उस रेंज पे सेंटर का नंबर फाइंड करो और फिर सेंटर के नंबर से देखो कितना डेविएशन है, उस हिसाब से लगभग अप्रोक्सीमेटली आप लोग लिख लोगे इजीली। क्लियर? ओके, होपफुली आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आया है तो लेक्चर देखने के बाद लाइक पे क्लिक करना ना भूलिएगा। क्लियर? अगर कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो कमेंट बॉक्स पे प्रॉब्लम अपनी लिख दो। क्लियर? Okay, thank you.